तो hi everyone, danish study iq में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स अभी मैं फिर से आपके सामने reasoning का एक और क्वेश्चन लेके आया हूँ। फ्रेंड्स क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स क्वेश्चन दिया है, एक चींटी अगर तीन मीटर चलती है और फिर चार मीटर चलती है, फिर चार मीटर ऊंचे पेड़ पर चलती है, वृक्ष पर चढ़ती है, तो बताइए अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन को एक बार फिर से समझिए। एक चींटी तीन मीटर चलती है, फिर चार मीटर ऊंचे पेड़ पर चलती है, तो ये बताइए कि वो अपने मूल स्थान से कितनी दूरी पर है। मूल स्थान मतलब जहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया वहाँ से कितनी दूरी पर है। फ्रेंड्स मैं डेली आपके सामने reasoning के दो तीन क्वेश्चन लेके आता हूँ, तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर लो, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लेके आऊँ उसका सबसे पहले अपडेट आपके पास पहुँचता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन को समझिए। एक चींटी अपने मूल स्थान से, सॉरी, एक चींटी तीन मीटर चलती है, तीन मीटर उसने चला, ठीक है, फिर वो चार मीटर ऊंचे पेड़ पर चलती है, ये चढ़ी वो चार मीटर, ठीक है। तो आप क्वेश्चन बताता है वो अपने मूल स्थान से कितनी दूरी पर है। फ्रेंड्स अक्सर लोग पता क्या करते हैं, मतलब जब भी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछते हैं तो कई लड़के क्या कर देते हैं कि सीधे तीन प्लस चार सात मीटर, तो ऑप्शन, ऑप्शन बी जो ये सात मीटर दिया तो इस पर टिक कर देते हैं कि ये सही है। और ये इतना सिंपल क्वेश्चन होता तो ये एग्जाम में नहीं पूछते। वो ये इसमें क्या पूछ रहे हैं, वो अपने मूल स्थान से कितनी दूरी पर है, ये वो ये नहीं पूछ रहे कि वो कितनी चली है, वो ये पूछ रहे हैं कि वो कितनी दूर है, मतलब यहाँ से यहाँ तक ये वाला गैप हमने बताना है कि ये कितना गैप है। आपने अपने ये इस पॉइंट से जहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया था वहाँ से कितनी दूर है, ये नहीं कि वो कितनी चली है, ठीक है। तो चलिए अब बता दो कैसे करना है ये। यहाँ पर हमने ये वाला फाइंड करना है, ये वाला रास्ता यहाँ से कितनी दूर दूरी पर है, ये ये वाला डिस्टेंस हमने फाइंड करना है। तो सबसे पहले ये देखिए, ये बन गया एक राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। और राइट एंगल ट्रायंगल में हम ये है हमारी बेस और ये परपेंडिकुलर, ठीक है। और ये क्या हो गई, जो राइट एंगल के ऑपोजिट साइड होती है उसको क्या बोलते हैं, हाइपोटेन्यूज, ठीक है। ये बेस, ये परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेन्यूज। तो जी तो ये क्या है? हाइपोटेन्यूज। तो आपने ये पढ़ा होगा कि हाइपोटेन्यूज का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। परपेंडिकुलर ये और ये आई हमारे पास बेस। तो ये फॉर्मूला आपको पता ही होगा कि हाइपोटेन्यूज का square is equal to base का square plus P R P perpendicular का स्क्वायर। तो हमारे पास हमने ये वाला डिस्टेंस फाइंड करना, तो ये क्या है? हाइपोटेन्यूज, मतलब हमने हाइपोटेन्यूज निकालनी है, ठीक है। तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, या हाइपोटेन्यूज का square is equal to base कितनी हमारे पास? थ्री मीटर, थ्री का स्क्वायर प्लस ये फोर, मतलब फोर का स्क्वायर, परपेंडिकुलर फोर है ना, मतलब फोर का स्क्वायर। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर is equal to three का स्क्वायर नाइन प्लस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। हाइपोटेन्यूज का square is equal to nine plus sixteen, या ये होता हमारे पास ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब देखो हाइपोटेन्यूज इज इक्वल टू, इसको स्क्वायर को उधर लिया तो ये बन गया root under root twenty five, under root twenty five is equal to five का स्क्वायर, तो square root cancel is equal to five, ठीक है। मतलब फाइव मीटर वो अपने मूल स्थान से दूरी पर है, ठीक है। देखिए ऑप्शन ए में फाइव दिया तो मतलब option A is the correct option. And simple question था, एक बार फिर से समझाता हूँ। एक चींटी जो थी अपने मूल स्थान से तीन मीटर चली पहले, फिर वो चार मीटर ऊंचे पेड़ पर चढ़ी, यहाँ से ये आया पेड़ मारा, ठीक है, इस पेड़ पर वो चार मीटर ऊपर चढ़ी, ठीक है। तो ये बन गया एक हमारे पास right angle triangle. Right angle triangle में जो राइट एंगल के ऑपोजिट साइड होती है उसको बोलते हैं हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज। और ये आई इसकी बेस और ये आया इसका परपेंडिकुलर, ठीक है। परपेंडिकुलर ये आया था फोर मीटर और थ्री मीटर, तो फिर फार्मूला वो हमने अप्लाई किया जो आपने पहले पढ़ा होगा, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इज इक्वल टू थ्री का स्क्वायर, बेस थी थ्री, थ्री मीटर, तो थ्री का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर फोर मीटर दी थी हमारे पास परपेंडिकुलर, तो आया फोर का स्क्वायर। तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इज इक्वल टू थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो hypotenuse square is equal to twenty five, nine plus sixteen twenty five. तो हाइपोटेन्यूज का square is equal to under root twenty five, ये जो स्क्वायर को यहाँ से इधर लिया तो ये अंडर रूट में कन्वर्ट हो गया, तो under root twenty five is equal to five, ठीक है।
सिंपल था। होप करता हूँ फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। तो फ्रेंड्स अगर क्वेश्चन अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, जितना हो सके वीडियो को शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लेके आऊँ उसका सबसे पहले अपडेट आपके पास मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में।